आज के वीडियो के अंदर मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बताने वाला हूं कि अगर आप 12th के बाद में सिर्फ और एक जो हमारा ट्रेंड चलता आ रहा है कि हमको 12th के बाद में बीए करनी चाहिए या बीएससी करनी चाहिए या बीकॉम करना चाहिए, या किसी और के कहने के ऊपर ही आप सिर्फ कॉलेज में एडमिशन लेने जा रहे हैं, अभी तक आपने प्लानिंग नहीं करी है कि हमको कॉलेज के बाद में क्या करना है, तो आप सभी स्टूडेंट्स को मैं बता दूं कि आप 3 साल बाद में बेरोजगारी की लाइन में ही खड़े होने वाले हैं। मेन सवाल आज का ये है कि क्या हमको 12th के बाद में कॉलेज जाना चाहिए या Coaching करनी चाहिए, दोनों में से कौन सा ऑप्शन अपनाना चाहिए। अगर सही मायने में अगर मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बताऊं तो आज के वीडियो का मेन जो मकसद वो ये होना चाहिए कि हम कॉलेज के साथ में क्या चीज़ दूसरी कर सकते हैं जिससे हमारी B A, B S C, B com भी हो जाए और हमको एक साइड प्लेटफॉर्म भी मिल जाए जिससे हमको 3 साल बाद में कम से कम बेरोजगारी लाइन में तो खड़ा ना होना पड़े। अगर अभी तक आपने वीडियो को शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए, जिससे अदर स्टूडेंट्स तक जिन्होंने अभी 12th पास आउट ही करी है उन तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। आप सभी स्टूडेंट्स का आपके अपने यूट्यूब चैनल Physical Guruji पर स्वागत है। आप 12th के बाद में कॉलेज जाएं या Coaching जाएं, ये 4 चीज़ों पर डिपेंड करता है, 4 पॉइंट्स पे जो मैंने पॉइंट सामने लिख रखे हैं, हम देखेंगे ध्यान से। पहला है फैमिली कंडीशन, कि आपकी फैमिली कंडीशन क्या है। सेकेंड है ड्रीम्स, थर्ड है जॉब रिक्वायरमेंट और फोर्थ है टाइम। अब इन चारों पॉइंट पे मैं थोड़ा सा विस्तार से बात करूंगा, वीडियो लंबा हो रहा है लेकिन आपको समझाना जरूरी है, ठीक है, जिससे आप एक सही वे में एक प्लानिंग कर सको, सही वे में सोच सको और उसके तहत आप डिसीजन ले सको। हम आगे बढ़ते हैं। फैमिली कंडीशन, सबसे बड़ा पॉइंट यह है कि आपकी फैमिली कंडीशन क्या है। अब इसमें ये चीज़ होती है, जैसे हर इंसान का सपना है आज के टाइम में कुछ बड़ा करने का ना, हर इंसान एक बड़े सपने देखता है। आज का ट्रेंड भी यही चल रहा है, छोटे मोटे जॉब तो कोई लेना ही नहीं चाहता। आप किसी ग्रामीण इलाके से बिलोंग करते हो, आपकी फैमिली कंडीशन सही नहीं है, आपकी फैमिली सपोर्ट नहीं कर पा रही आपके सपनों को पूरा करने के लिए, या आप अपने सपनों को पूरा करने के लिए उस स्टेज पे नहीं पहुंच पा रहे हो जहां से आपके सपने पूरे होंगे, तो आपको ये सोचने में मजबूर होना पड़ेगा कि हम कॉलेज जाएं कि Coaching जाएं। सेकंड बात, ड्रीम्स, आपके सपने क्या है। जैसे मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बोल दूं कि आपको यार नहीं है, आपको कॉलेज नहीं करना चाहिए, आपको तो Coaching करनी चाहिए, एक फाउंडेशन कोर्स करना चाहिए और 3 साल बाद में या 2 साल बाद में या 1 साल बाद में आप दिल्ली पुलिस की जॉब ज्वाइन कर लो, आप एसआई का जॉब ज्वाइन कर लो, तो वो एक अलग दरवे हो जाएगा। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो, एसआई में आप इंटरेस्टेड हो तो ठीक है। आपका सपना तो है एमबीबीएस में डॉक्टर बनने का, आपका सपना तो है इंजीनियर बनने का, तो इंजीनियर बनने के लिए आप बीटेक करो और आप डॉक्टर बनने के लिए एमबीबीएस करो। आपका सपना है जैसे मान लो कि बिजनेसमैन बनने का, तो आप एमबीए करो, है ना। आपका होटल मैनेजमेंट में कुछ करना चाहते हो तो उसका कोर्स करो। लेकिन आपका सपना ऐसा ही बनने का है तो फिर लाइन अलग हो जाएगी। तो मेनली मेरा बताने का मतलब क्या है कि जिन स्टूडेंट्स का सपना डॉक्टर बनने का है, उनकी फैमिली कंडीशन भी सही है और उनका सपना ही है, तो उनको सिर्फ फोकस करना चाहिए कॉलेज के ऊपर, अपने जो भी बीएससी, एमबीबीएस या जो भी नीट वगैरह का एग्जाम देके अपने आगे की प्लानिंग को कंटिन्यू करना चाहिए।
जॉब रिक्वायरमेंट की अगर जिस तरह से मैं बात कर रहा हूँ आप सभी स्टूडेंट्स को कि आपको पहले आपके सपने, जैसे मान लो कि आप कुछ बड़ी जॉब चाहते हो, जैसे यूपीएससी में सिलेक्शन चाहते हो, तो काफ़ी एग्जाम्पल्स मैं बता दूंगा। जैसे एक मेरा फ्रेंड थे, अभी मैंने मेरे जो चैनल है उसके ऊपर आप लास्ट में जाके देखेंगे तो देवीलाल नाम से मेरे खास मित्र थे जिनका मैंने वीडियो अपलोड किया है, उनका मैंने इंटरव्यू भी लिया था। उन्होंने पहले कांस्टेबल पे दो हज़ार टू थाउजेंड फोर्टीन में कांस्टेबल पे ज्वाइन किया, 2016 में उन्होंने एसआई में सिलेक्शन लिया, राजस्थान एसआई में एवरेज इसी के समथिंग है, और उसके बाद में 2018 में उन्होंने आरएएस क्वालिफाई किया। शुरुआत कहाँ से की थी? एक कांस्टेबल से। तो आप भी एक बार अपनी फैमिली कंडीशंस, आपकी जॉब की रिक्वायरमेंट को देखते हुए कोई भी छोटी जॉब आप ले सकते हो। और उसके बाद में जो आपके सपने हैं, जैसे आपके पास इनकम आएगी, आपने जयपुर में जॉब ली, उसके बाद आप Coaching भी कर सकते हो और उसके आगे आप जाके अदर अच्छी स्टडी कर सकते हो, जैसे स्प्रिंग बोर्ड या उसके भी आप पेमेंट कर सकते हो, पे कर सकते हो, या छोटी जो भी एकेडमीज है, जरूरी नहीं है आपको सिलेबस कंप्लीट करना, ऑनलाइन सेल्फ स्टडी करके भी आप फाइट कर सकते हो। लेकिन सबसे बड़ी आपकी रिक्वायरमेंट जॉब रिक्वायरमेंट है, तो पहले उसकी पूर्ति के लिए आपको Coaching ऑप्शंस को लेना ही पड़ेगा। लास्ट ऑप्शन है टाइम। अब सबसे बड़ी बात करते हैं हम समय की। समय बहुत इंपॉर्टेंट है यार। अब जैसे किसी के पेरेंट्स के पास परचूनी दुकान है, किसी ने मतलब दूध बेचने का काम करते हैं, डेयरी वगैरह है, किसी मेनली गर्ल्स में प्रॉब्लम आती है, गर्ल्स के लिए खास है ये, लड़कियों के लिए, कि घर वाले इंतजार कर रहे हैं कब बेटी 18 साल की हो, कब बेटी 22 साल की हो और हम इसकी शादी कर दें। और बेटी सपने देख रही है एक जॉब पाने की, एक लाइफ में कुछ अच्छा करने की। तो उसके लिए क्या है, मेनली मेनली प्रॉब्लम क्या आ रही है, समय की। अगर आपके पास समय हो तो आप अपने सपनों को पूरा कर सकते हो, अगर समय नहीं है तो आप सपनों को पूरा कैसे करोगे? तो इसके लिए भी आपको एक जॉब अचीव करनी पड़ेगी जिससे आप अपनी बातें अपनी फैमिली के सामने रख पाओगे, आपको समय मिल पाएगा और आप अपने सपने को पूरा कर पाओगे। जब ये चारों पॉइंट्स क्लियर होते हैं तब जाके आप आगे की प्लानिंग कर सकते हो। तो जैसे मैंने आप सभी स्टूडेंट्स को नॉर्मली बताया कि फैमिली कंडीशंस आपकी सही नहीं है तो आपको Coaching लाइन को साथ में पकड़ना ही पड़ेगा। आपके ड्रीम्स डॉक्टर वगैरह के हैं तो आप लाइन College जाना चाहिए आपको। अगर आपके सपने हैं कि मुझे एसआई में सिलेक्शन चाहिए या मुझे एम मतलब कि सिंपल कांस्टेबल दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल लगना है, या मुझे आरएएस वगैरह मेरे फैमिली से सही नहीं है फिर भी मुझे आरएएस की जॉब चाहिए या यूपीएससी फाइट करना है, तो भी आप एक फाउंडेशन कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। उसके बाद देखें तो जॉब रिक्वायरमेंट, जॉब की रिक्वायरमेंट आपको कितनी है, उसके अकॉर्डिंग भी आप Coaching या फाउंडेशन कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। और लास्ट एंड फाइनल चीज़, अगर आपको समय चाहिए खुद के लिए कि फैमिली से आप फ्री रह सको, जैसे मैंने बताया आप परचूनी दुकान आप पिताजी इंतजार कर रहे हैं कब बेटा College करे मैं इसको परचूनी दुकान बैठा दूँ, और उससे बचना चाहते हो तो यार अभी से फाउंडेशन कोर्स ज्वाइन कर लो। सिंपल सा क्या है, मैं ये नहीं कह रहा कि आप कॉलेज ना करें, आप कॉलेज करें। कॉलेज आप रेगुलर भी कर सकते हो, प्राइवेट भी कर सकते हो, दोनों की मान्यता सेम है। प्राइवेट करोगे तो भी वही मान्यता है, रेगुलर करोगे तो भी वही मान्यता है। तो आप नॉन कॉलेज अपने बी ए, आप बी ए बी एस सी के साथ में ही आप अपना फाउंडेशन कोर्स ज्वाइन करके जब तक आपकी 3 साल में कॉलेज कंप्लीट होगी तब तक आप कोई ना कोई जॉब अचीव कर लोगे। समझे बात को? और उसमें भी अलग अलग एक प्लेटफॉर्म्स होते हैं, अलग अलग मतलब स्टेज होती है। जैसे कांस्टेबल के लिए अलग है, आप 12th लेवल की जो जॉब्स होती है वो अलग होती है, ग्रेजुएशन लेवल की जो जॉब्स होती है वो अलग होती है, यूपीएससी एंड आरएएस के लिए अलग सिचुएशन होती है। तो इन सभी के लिए अगर आप कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहते हो तो आप सभी स्टूडेंट्स कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी इसी सीरीज के अंदर आप सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं, तो रेगुलर आप सभी स्टूडेंट्स मेरे चैनल पर बने रहिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं आप सभी स्टूडेंट्स के लिए रेगुलर लाता रहता हूँ। और आने वाले दिनों में काफ़ी ज़्यादा वीडियोस आने वाले हैं कि मेरा मकसद सिर्फ एक ही है कि मैं जो आपने सपने देखे उन सपनों को पूरा करने के अंदर मैं भी अपना एक छोटा सा योगदान दे सकूँ। आप सभी स्टूडेंट्स का आपके अपने यूट्यूब चैनल Physical Guruji पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।